आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही मज़ेदार क्रिस्पी केवल 10 मिनट में बनने वाली डोसे की रेसिपी। लेकिन ये जो डोसा है ना, थोड़ा अलग तरीके से हम बनाने वाले हैं, बहुत ही डिफरेंट टेस्ट आपको इसका मिलने वाला है। तो आज हम बनाने वाले हैं Chilli Cheese dosa. आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से ट्राई कर कर देखिए, बच्चे हो या बड़े सभी को पसंद आने वाली रेसिपी है। तो मैं वर्षा भावसार Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस मज़ेदार से रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। लेकिन छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है एक कप सूजी, या फिर इसे रवा भी कहा जाता है। तो मैंने यहाँ पर फाइन सूजी का यूज़ किया है, तो इसके लिए आप मोटी या बारीक कोई सी भी सूजी ले सकते हो, क्योंकि हमें इसे पीसना होगा। एक ग्राइंडिंग जार ले लेते हैं और जार में ये सारी सूजी डाल देंगे। जार का ढक्कन बंद कर कर इसे बढ़िया से पीस लेते हैं। तो एकदम से फटाफट से बनने वाली रेसिपी है, साथ ही इसे बनाने का सारा सामान हमारे घर पर ही मौजूद होगा। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, इसे मैंने बढ़िया से पीस लिया है और जब आप हाथ लगा कर देखोगे तो इस तरह से आपको लगेगा कि जैसे चावल का आटा होता है ना, बस उसी तरह से हमें इसे पीसना है। चलिए अब हम इसे निकाल देते हैं किसी मिक्सिंग बाउल में और इसी के साथ अब हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच बेसन। जिस चम्मच से हम पोहा वगैरह खाते हैं ना, बस उसी चम्मच से मैंने यहाँ पर दो चम्मच बेसन लिया है। साथ ही दो चम्मच ही मैं यहाँ पर गेहूं का आटा डाल रही हूँ। और अब हम इसमें डाल देते हैं पौन कप दही। एक कप से मैंने थोड़ा सा यहाँ पर कम दही का यूज़ किया है। अगर आप चाहें तो दही की जगह बटर मिल्क भी डाल सकते हो। और वन फोर्थ कप हम इसमें डाल देते हैं पानी। एक बार हम इन सभी चीज़ों को पहले बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं। तो अगर आप यहाँ पर बटर मिल्क डाल रहे हैं तो फिर आप यहाँ पर डेढ़ कप बटर मिल्क का यूज़ कीजिए। और दही अगर खट्टी होगी तो ये रेसिपी बहुत ही बढ़िया बनेगी, यानी इसके लिए आप थोड़ी पुरानी दही का भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर देखिए सभी चीज़ें पहले मैंने बढ़िया से मिक्स कर ली है और अब मैं यहाँ पर आधा कप पानी और डाल देती हूँ। तो पानी एक साथ नहीं डालें, पानी थोड़ा रुक रुक कर डालें। इससे क्या होगा कि इसमें जितने भी लम्स हैं वो भी ख़त्म हो जाएंगे। साथ ही आपको अंदाज़ा भी लग जाएगा कि यहाँ पर हमें कितना पानी डालना है। साथ ही यहाँ पर पानी का कोई भी मेज़रमेंट नहीं है, आपकी दही कितनी पतली या कितनी गाढ़ी है उसके ऊपर भी यहाँ पर पानी डिपेंड करेगा। तो वैसे तो मैंने यहाँ पर पौन कप दही और पौन कप ही मैंने पानी का यूज़ किया है। चलिए इसे कवर कर देते हैं और कवर कर कर 10 से 12 मिनट के लिए साइड में रख देंगे ताकि बढ़िया से सेट हो जाए। और जब तक हम यहाँ पर बना लेते हैं नारियल की चटनी। तो नारियल की चटनी की रेसिपी पहले मैं आपके साथ कई बार शेयर कर चुकी हूँ, इसलिए अभी मैं ये रेसिपी शेयर नहीं कर रही हूँ। लेकिन आप देखना चाहते हो तो मैं लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, या फिर कमेंट कर कर बता दीजिए, एक बार मैं फिर से आपके साथ ये रेसिपी शेयर कर दूँगी। और इसे मैंने बनाया है नारियल के बूरे से, यानी इसके लिए आपको फ्रेश नारियल की भी ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि फ्रेश नारियल तो हम सभी के घर पे हर बार अवेलेबल नहीं होता है, लेकिन नारियल का बूरा तो रखा रहता है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, क्या बढ़िया से हमारी नारियल की चटनी बनी है। चलिए इसे रख देती हूँ मैं साइड में और हम इस बैटर को चेक कर लेते हैं। तो बैटर भी यहाँ पर बढ़िया से सेट हो गया है और थोड़ा फूल भी गया है।
तो अभी हम यहाँ पर ले लेते हैं एक ग्राइंडिंग जार और इसके अंदर डालेंगे ये भिगोई हुई लाल मिर्च। ये काश्मीरी लाल मिर्च है जिसे मैंने गर्म पानी में आधे घंटे पहले ही भिगो के रखी थी ताकि बढ़िया से सॉफ्ट हो जाए, क्योंकि हम यहाँ पर बना रहे हैं Chilli Cheese dosa. तो फ्रेंड्स ये बिल्कुल भी तीखी नहीं है, इसके लिए हमें यहाँ पर काश्मीरी लाल मिर्च का ही यूज़ करना है। अगर आप तीखी वाले लोगे ना तो ये जो डोसा है बहुत ज़्यादा तीखा हो जाएगा, इस बात का ध्यान रखिए। अब इसी बैटर में से मैं यहाँ पर एक बड़ा चम्मच बैटर भरकर इस जार में डाल देती हूँ। और जो हमने मिर्च भिगोई रखी थी ना, ये पानी भी थोड़ा सा इसमें डाल देते हैं ताकि बढ़िया से कलर भी आ जाए और सभी चीज़ों को हम यहाँ पर बढ़िया से पीस सकें। चलिए इन सभी चीज़ों को हमें यहाँ पर बिल्कुल बढ़िया से पीसना है, यानी एकदम इसका फाइन पेस्ट बनाकर तैयार करना है। तो ये देखिए क्या बढ़िया सा कलर आया है, एकदम रेड सा। तो इसी पेस्ट से जो हमारा डोसा है ना एकदम टेस्टी और एकदम रेड कलर का बनने वाला है। चलिए सारे पेस्ट को हम डाल देते हैं इसी बैटर के अंदर। तो कभी-कभी होता है ना फटाफट से एकदम से कुछ South Indian recipe खाने का मन हो जाता है, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिए। और साथ ही इसके साथ जो मैंने नारियल की चटनी बनाई है उसे भी आप ज़रूर से ट्राई कीजिए। और इसी जार में मैंने थोड़ा सा पानी लेकर इसमें डाल दिया है ताकि जार भी साफ़ हो जाए और जो इसकी कंसिस्टेंसी है ये भी बढ़िया हो जाए। तो इसकी जो कंसिस्टेंसी है हमें बिल्कुल इस तरह से रखना है, जिस तरह से हम डोसा बैटर बनाते हैं ना, बस उसी तरह से रखिए। अब एक बार इन सभी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल देते हैं आधी चम्मच नमक। आप अपने स्वाद अनुसार यहाँ पर नमक का यूज़ कर सकते हो। और इसे भी बढ़िया से मैं मिक्स कर लेती हूँ। और अब हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ टी स्पून मीठा सोडा, यानी जिसे खाने वाला सोडा भी कहा जाता है ना, इसकी जगह आप इनो का भी यूज़ कर सकते हो। और अब मैं इसके ऊपर डाल देती हूँ आधा नींबू का रस, ताकि जो सोडा है ना बढ़िया से एक्टिवेट हो जाए। तो यहाँ पर देखिए आपके बढ़िया से बबल्स बन रहे हैं। एक बार इन सभी चीज़ों को हम फिर से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारा डोसा बैटर बनकर भी बिल्कुल तैयार है। तो इसकी कंसिस्टेंसी भी देख लेते हैं। जब इस तरह से चम्मच से आप गिराओगे तो थोड़ा थिक बैटर यहाँ पर आपको लगेगा, यानी बिल्कुल परफेक्ट है। चलिए डोसा बनाना शुरू करते हैं। तो गैस चालू कर कर गैस पे मैंने यहाँ पर डोसा तवा रखा है। इसके ऊपर थोड़ा सा पानी का छींटा डालकर, ताकि तवा जो है थोड़ा सा ठंडा भी हो जाए और जब हम डोसा फैलाएं तो आसानी से फैल सके। अब एक चम्मच मैंने यहाँ पर बैटर लिया है। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और अंदर से बाहर की तरफ करते हुए डोसे को यहाँ पर बढ़िया से फैला देंगे। तो ये जो डोसे होते हैं ना, नॉर्मल डोसे से हल्के से ठीक होते हैं, यानी थोड़ा सा मोटा मोटा ही हमें इन्हें फैलाना है। और अब इसके ऊपर हम यहाँ पर थोड़ा सा घी डाल देते हैं। आप चाहे तो बटर भी लगा सकते हो। इससे जो है ना डोसा नीचे से बढ़िया से क्रिस्पी हो जाएगा। घी को सभी तरफ हम यहाँ पर फैला देते हैं। और इसके ऊपर हम यहाँ पर कुछ बारीक कटी हुई धनिया पत्ती भी डाल देते हैं। ये दिखने में अच्छा लगे इसलिए हम यहाँ पर धनिया पत्ती डाल रहे हैं। साथ ही धनिया का टेस्ट तो अच्छा लगता ही है। और इसी के साथ हम यहाँ पर डाल देते हैं चीज़। तो मैं यहाँ पर ग्रेटेड चीज़ का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर जो चीज़ क्यूब्स होते हैं ना, यानी प्रोसेस चीज़, वो भी आप यहाँ पर डाल सकते हो। बिल्कुल आपके ऊपर है, जो भी चीज़ आप पसंद करते हो वो आप यहाँ पर डाल सकते हो।
तो ये जो डोसे हैं ना, बच्चों को तो इतने पसंद आने वाले हैं कि जब आप घर पर इसे एक बार बना लोगे तो बच्चे मार्केट में कभी भी नहीं खाएंगे और बहुत ही फटाफट से बनकर तैयार हो जाते हैं। और अब हम इन्हें बढ़िया से क्रिस्पी होने देंगे। जब आपको लगे कि अच्छे से क्रिस्पी हो गया है तब हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए क्या क्रिस्पी क्रिस्पी और क्या बढ़िया डोसा हमारा यहाँ पर बना है। तो बस इन गर्मा गर्म डोसे को आप सांभर के साथ, नारियल की चटनी के साथ या फिर टोमेटो सॉस के साथ सर्व कीजिए, या फिर आप इसे कोरा ही खाएंगे ना तो भी ये बहुत ही टेस्टी लगने वाला है। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइए। और अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली ग्रुप में मेरी इस रेसिपी को ज़रूर से शेयर कीजिए। साथ ही चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।